मध्य कान एक छोटी, हवा से भरी गुहा है जो बाहरी कान और आंतरिक कान के बीच स्थित होती है। यह श्रवण प्रणाली का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और कान के पर्दे से आंतरिक कान तक ध्वनि कंपन को प्रसारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जहां ध्वनि को विद्युत संकेतों में परिवर्तित किया जाता है जिसे मस्तिष्क व्याख्या कर सकता है। मध्य कान में ओसिक्लेस और यूस्टेशियन ट्यूब होते हैं। ऑसिकल्स मध्य कान में थ्री छोटी हड्डियां मैलियस, इनकस और स्टेप्स होती हैं। इन थ्री हड्डियों को सामूहिक रूप से कान ओसिक्लेस कहा जाता है। मध्य कान की पहली हड्डी मैलियस है। मैलियस का औसत आकार ऊंचाई में लगभग 8 मिलीमीटर और चौड़ाई 2.7 मिलीमीटर है। मैलियस टाइम्पेनम से जुड़ा होता है। मैलियस टाइम्पेनम से कंपन प्राप्त करता है और इसे इनकस तक पहुंचाता है, जो ऑसिक्लस में दूसरी हड्डी है। इनकस ऑसिक्लस में दूसरी हड्डी है। इनकस का औसत आकार ऊंचाई में लगभग 6.8 मिलीमीटर और चौड़ाई 5.3 मिलीमीटर है। इनकस मैलियस और स्टेपीज के बीच मध्यस्थ के रूप में कार्य करता है। इनकस का एक सिरा मैलेलस से तथा दूसरा सिरा स्टेपीज से जुड़ा होता है। इनकस मैलियस से प्राप्त कंपन को ऑसिक्लस की तीसरी हड्डी स्टेपीज में स्थानांतरित करता है। स्टेपीज ऑसिक्लस में तीसरी हड्डी है। स्टेपीज मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी भी है। स्टेपीज का औसत आकार ऊंचाई में लगभग 3.5 मिलीमीटर और चौड़ाई 2.4 मिलीमीटर है। स्टेपीज का एक सिरा इनकस से जुड़ा होता है और दूसरा सिरा अंडाकार खिड़की से जुड़ा होता है, जो आंतरिक कान की ओर का प्रवेश द्वार है। स्टेपीज इनकस से कंपन प्राप्त करता है और उन्हें अंडाकार खिड़की के माध्यम से आंतरिक कान तक पहुंचाता है।
अंडाकार खिड़की एक झिल्ली से ढका हुआ उद्घाटन है जो आंतरिक कान की ओर जाता है। स्टेपिस अंडाकार खिड़की से जुड़ता है।
यूस्टेशियन ट्यूब को श्रवण ट्यूब के रूप में भी जाना जाता है। एक संकीर्ण और जो मध्य कान को ग्रसनी, जो नाक गुहा के पीछे स्थित गले का ऊपरी भाग है, से जोड़ता है। यूस्टेशियन ट्यूब लगभग 3.5 से 4 सेंटीमीटर लंबी होती है और श्लेष्म कक्ष से ढकी होती है।
यूस्टेशियन ट्यूब आमतौर पर बंद रहती है, लेकिन निगलने, जम्हाई लेने या चबाने जैसी कुछ क्रियाओं के माध्यम से स्वेच्छा से या अनैच्छिक रूप से खोली जा सकती है। प्रत्येक मानव कान में एक यूस्टेशियन ट्यूब होती है जो मध्य कान गुहा में स्थित होती है और यह मध्य परत और वायुमंडल के बीच उचित वायु दबाव बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। आमतौर पर मध्य कान के अंदर का दबाव बाहर के दबाव के समान होना चाहिए। हालाँकि, बाहरी दबाव में परिवर्तन, जैसे उड़ानों के दौरान या उच्च ऊंचाई से चढ़ते उतरते समय, दबाव असंतुलन का कारण बन सकता है। यूस्टेशियन ट्यूब खुलती है और हवा को मध्य कान के अंदर या बाहर प्रवाहित होने देती है। कान के पर्दे के दोनों ओर दबाव को बराबर करना। यह प्रक्रिया सामान्य सुनने में मदद करती है और असुविधा को रोकती है और मध्य कान की नाजुक संरचनाओं की रक्षा करती है। जल निकासी। यूस्टेशियन ट्यूब संक्रमण या सूजन के कारण मध्य कान में जमा होने वाले किसी भी तरल पदार्थ को निकालने में भी सहायता करती है। यह जल निकासी कान के स्वस्थ वातावरण को बनाए रखने में मदद करती है और कान के संक्रमण के खतरे को कम करती है। मध्य कान की कार्यप्रणाली जब ध्वनि तरंगे कान नहर में प्रवेश करती हैं, तो वे कान के पर्दे में कंपन पैदा करती हैं। फिर कान के पर्दे का कंपन मध्य कान की ओसिक्लेश में स्थानांतरित हो जाता है। ओसिक्लेश कंपन को बढ़ाते हैं और कर्णपटा से अंडाकार खिड़की तक प्रसारित करते हैं। संचारण करते समय ओसिक्लेश में मौजूद हड्डियाँ इन ध्वनि कंपनों को बढ़ा देती हैं। आमतौर पर यह उन्हें प्राप्त होने वाली राशि से 20 गुना अधिक तक बढ़ जाता है। दुर्भावनापूर्ण में ओसिक्लेश, मैलियस, इनकस और स्टेप्स की श्रृंखला एक लीवर प्रणाली की तरह काम करती है, जो अपेक्षाकृत बड़े टाइम्पेनम से छोटी अंडाकार खिड़की तक ध्वनि ऊर्जा के कुशल संचरण की अनुमति देती है। यह प्रवर्धन आवश्यक है क्योंकि आंतरिक कान को ठीक से काम करने के लिए ध्वनि की उच्च तीव्रता की आवश्यकता होती है। संक्षेप में, मध्य कान एक यांत्रिक एम्पलीफायर के रूप में कार्य करता है, जो टाइम्पेनम से ध्वनि कंपन को आंतरिक कान में द्रव आंदोलनों में परिवर्तित करता है। कान के अंदर हवा का दबाव सही बनाए रखने में मध्य कान की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है।